हाय गाइस, आज मैं आपके साथ share karne jaa रही हूँ 10 से 15 मिनट में बनने वाली dessert की रेसिपी। आप इसे जब चाहें तब बना के एंजॉय कर सकते हैं। खाने में बहुत टेस्टी लगता है और बिना किसी मेहनत के आसानी से बन के तैयार हो जाता है। तो आइए देखते हैं कि इसे कैसे बनाते हैं। Dessert बनाने के लिए सबसे पहले गैस पर हम कढ़ाई रख देंगे और इसमें आधा लीटर दूध ऐड करेंगे। यहाँ पर आप किसी भी तरह के दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप फुल क्रीम दूध का ही इस्तेमाल करें, लेकिन अगर आपके पास फुल क्रीम दूध है तो आप उसे ले सकते हैं, उससे आपके dessert का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। दूध ऐड करने के बाद इसमें बढ़िया सा एक बॉयल आने दीजिए। ये देखिए दूध में अच्छे से बॉयल आ चुका है। अब हम इसे मिक्स कर देंगे और उसके बाद लगातार चलाते हुए एक से दो मिनट के लिए दूध को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। दूध बॉयल हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग चीनी। मैंने यहाँ पर तीन बड़े चम्मच चीनी ली है और अच्छे से चीनी को मिक्स करते हुए इसे दो से तीन मिनट के लिए पका लेंगे। चीनी ऐड करने के बाद चीनी पानी को रिलीज़ करती है, इसलिए इसे पका लेना है ताकि जो चीनी का पानी है वो अच्छे से पक जाए। अब इधर एक कटोरी में मैं ऐड करूँगी दो बड़े चम्मच कस्टर्ड पाउडर। यहाँ पर मैंने वनीला फ्लेवर का लिया है, आप चाहें तो मैंगो फ्लेवर, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर या अपनी पसंद के किसी भी फ्लेवर का इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके का आता है और आसानी से मार्केट में मिल जाता है, ज़्यादा महंगा भी नहीं पड़ता। और अगर आपके पास कस्टर्ड पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पर दो चम्मच चावल का आटा ले सकते हैं। अब हम इसमें वन फोर्थ कप ठंडा दूध ऐड कर देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं यहाँ पर एक स्मूथ सा इसका पेस्ट रेडी हो चुका है। अब हम चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर हमारा दूध है जो बॉयल हो रहा है उसमें हम ये कस्टर्ड पाउडर का पेस्ट ऐड कर देंगे और लगातार चलाते हुए मीडियम टू हाई गैस पर इसे पाँच से छः मिनट के लिए पका लेंगे। इससे हमारे जो दूध है वो जल्दी से गाढ़ा हो जाएगा और साथ ही में इसका जो कस्टर्ड पाउडर का कच्चापन है वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो यहाँ पर लगातार चलाते हुए इस प्रोसेस को करना है, नहीं तो जो कस्टर्ड पाउडर है वो तले में चिपक जाएगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ गाइज आप देख सकते हैं जैसे जैसे कस्टर्ड दूध में मिक्स होता जाता है तो इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी थिक होने लगती है। तो यहाँ पर मैंने इसे पाँच से छः मिनट के लिए पका के ले लिया है। यहाँ पर हमारा कस्टर्ड है तैयार हो चुका है। अब चेक करने के लिए आपको इस तरीके से स्पैचुला पर चेक करना है। आप देख सकते हैं इसके बॉटम पर जो कस्टर्ड है वो काफ़ी अच्छे से चिपक गया है। तो इसका मतलब है कि जो हमारा कस्टर्ड है अच्छे से पक चुका है। अब यहाँ पर गैस को बंद कर देंगे और इसे रूम टेम्परेचर पर अच्छे से ठंडा कर लेंगे। अब जब तक हमारा कस्टर्ड ठंडा हो रहा है हम आगे की तैयारियाँ करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दो वाइट ब्रेड ले लिए हैं और इस तरीके से अब मैं इसके छोटे-छोटे स्लाइसेस कट कर लूँगी। तो गाइज़ इस रेसिपी में जो ये ब्रेड है वो पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो इन्हें स्किप कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास अवेलेबल थे और मैंने ये पहले भी ट्राई किया था तो ये ब्रेड के साथ बहुत टेस्टी बना था, इसलिए मैंने ब्रेड का इस्तेमाल करा है। तो यहाँ पर मैंने दोनों ब्रेड के स्लाइसेस कट करके ले लिए हैं।
अब इधर कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा घी गर्म होने के लिए रख दिया था। इसमें मैं जो ब्रेड कट करके लिए थे ना वो ऐड कर दूँगी और इस तरीके से उलटते पलटते हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें सेक लूँगी। तो आप चाहें तो इन्हें ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन घी में जब हम इन्हें फ्राई करते हैं और ठंडा करके जब इस dessert को सर्व करते हैं तो घी जम जाता है और इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो इन्हें सेलो फ्राई करके भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अच्छे से सिक चुके हैं। अब हम फटाफट से ऑयल से बाहर कर लेंगे इनको। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो कस्टर्ड है वो अच्छे से हो चुका है ठंडा और ठंडा होने के बाद ये काफ़ी थिक हो जाता है। अगर आपका कस्टर्ड ज़्यादा थिक हो गया है तो आप इसमें एक दो चम्मच दूध भी ऐड कर सकते हैं अपने हिसाब से। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी फ्रूट्स। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने लिए हैं बनाना। तो यहाँ पर मैंने दो बनाना को स्लाइसेस में कट करके लिया है। साथ ही में मैंने यहाँ पर one third cup green grapes लिए हैं। यहाँ पर आप अपनी पसंद के कोई भी ग्रेप्स ले सकते हैं। इन्हें भी मैंने दो स्लाइसेस में कट करके लिया है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एप्पल। तो यहाँ पर मैंने एक एप्पल को इस तरीके से चॉप करके लिया है। आप यहाँ पर अपनी पसंद के कोई भी फ्रूट्स ले सकते हैं जो भी आपको पसंद है। और अब हम इसमें ब्रेड ऐड कर देंगे जो हमने फ्राई करके तैयार किए थे और अच्छे से इन्हें मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद 10 मिनट के लिए फ्रीज़ में रख दीजिए। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे सर्व करेंगे। तो गाइज़ यहाँ पर हमारा जो कस्टर्ड है अच्छे से हो चुका है ठंडा। अब हम इसे फटाफट से सर्व करेंगे। अगर आपको ये और भी हेल्दी बनाना है तो आप इसमें थोड़े से ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर सकते हैं अपनी पसंद के। और जब आप इसे ठंडा ठंडा सर्व करते हैं तो ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है। अब यहाँ पर हमने इसे फटाफट से सर्व करके ले लिया है और अब मैं इसे थोड़ा सा चॉप किए हुए पिस्ता और बादाम से गार्निशिंग कर रही हूँ। तो गाइस अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और साथ ही में मेरे पास यहाँ पर रोज़ पेटल्स हैं, ये भी मैंने इसमें लगा दिए हैं। तो लीजिए झटपट से हमारा आधा लीटर दूध से बहुत ही टेस्टी और डेलिशियस dessert है बनके तैयार हो जाता है। तो आप भी इस तरीके से एक बार इस dessert को बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सच में गाइस खाने में बहुत टेस्टी लगता है, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नई और यमी रेसिपीज़ के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।